कुस्मी अनुभाग S.D.O.P. रितेश चौदरी एवं उनकी टीमी नाबालिक को आइस्क्रीम खिलाने के बहाने बहला फुसला कर गैन रेप करने वाले आरूपियों गिरफतार कर भेजा जेल नमसकार, खबरों की दुनिया में आपका स्वागत है और आप देख रहे हैं G7 News बलरामपुर जिले के नव पदस्त पुलिस अधीक्षक महुदे बलरामपुर लाल उमीद सिंद के द्वारा सभी थाना एवं चौकी प्रभारियों को महिला संबंधिय प्राग शिकायत का तकपरता से मिराकरन करने का मिर्देश दिया गया था जिसके परिपालन में S.D.O.P. कुस्मी रितेश चौदरी में कुस्मी अनुभाग के सभी पुलिस अधीकारियों को S.P. महुदे के उक्त मिर्देश का कड़ाय से पालन करने के संबंध में मीटिंग भी दि दिनोग साथ जून 2023 की सुबह करीबं 11 बजे कुस्मी क्षेतर के एक गाउंग में शादी का कार्यक्रम चल रहा था जिसमें एक 16 साल की नाबालिक आदिवासी युवती शामिल होने गई थी उक्त शादी समारों में विनोध इकका, संबीप तिर्की, चंद्रप्रकाश मिंज भी गए हुए थे संबीप नबालिक लड़की को बहला फुसला कर बादचीत करने लगा और उसे आईस्क्रीम खिलाने के बहाने अपने दुनों साथी विनोध इकका और चंद्रप्रकाश के साथ स्कूटी में उस युवती को बैठा कर कदमटोली ले गया, वहां तीनों लड़के शराब पिये, जब लेठ होने लगा तो लड़की घर जाने की जिद करने लगी, तीनों लड़के में उसे चलो घर छोड़ देंगे कहकर कंचंचन तोली बांध ले गये, रात तीनों लड़के उस युवती के साथ छेड़ खानी करने लगे, उस युवती को अकेला पाकर और अंधेरे का फाइदा उठा कर बांध किनारे सुनसान जगह पर बलातकार करने लगे, तीनों युवक बेरहमी से उस युवती के साथ बलातकार कर रहे थे, जब युवती इ यदि किसी को बताएगी तो तेरे परिवार वालों को भी मार डालेंगे। जिससे यवती डर गई और सदमे में आ गई। उक्त घटना की थाना में रिपोर्ट होने पर S.D.O.P. कुस्मी रितेश चौदरी में S.P. डॉक्त डॉक्त लाल उमीद सिंग को समकून घटना खरम से अफगत कराया। जिस पर S.P. के द्वारा गंभीरता और चिंता व्यक्त करते हो ततकाल आरोपियों की धरपकड के आदेश दिये। जार्खंट की ओर भागने लगे। पिलिस टीम द्वारा उनका पीछा करने पर ब्राम जैरागी जार्खंट के पास लगे जंगल में। चिक में लगे जो रात भर काफी खोजबीन करने के बाद सुबह करीबं 6 बजे उन दोनों आरोपियों को पकरनी में सफलता मिली। दूसरी टीम जिसमें प्रकाश तिर्की, ओम प्रकाश, संजै साहू, देवतरामितका, संजै कुजूर, शामिल थे। जिन्हों में आरोपी चेंद्र प्रकाश की गिरफतारी हेतूर उसके साकिन हस्पुर दबिश दिये, परंतु आरोपी फरार हो गया था। जो साइबर सेल के माध्यम से आरोपी का लोकेशन पता करने पर उसका लोकेशन अमविकापुर मिलने पर उक्त टीम के द्वारा रातो रात उक्त आरोपी को भी गिरफतार करने में सफलता प्राप्त हुई। तीनों आरोपियों के द्वारा अपना अपराद किया जाना स्वीकार किया गया है। एसपी लाल उमेद सिंग में ततपर्ता से कार्यवाही करते हुए आरोपियों को गिरफतार करनी। पर पूरी टीन को शिबासी देते हुए एसडी ओपी कुस्मी रितेश चौधरी को यथाशीगर आरोपियों के विरूगत चाजशीत पेश करते हुए पीवित लड़की को खशतिपूर्ती राहत राशी दिलाने हेतु निर्देश दिया है। लगातार दो दिन तक पूरी टीन के द्वारा करी मेहनत करके आरोपी एक विनूद इकका पिता लक्षमी प्रसाद उन्ड 25 साल, दो संदीप तिर्की पिता भुनेश्वर उन्ड 20 साल, दो हुन निवासी पाकरडी, तीन चंद्रप्रकाश मिंच पिता सुक्चरुन उन्ड 25 साल, निवासी हस्पुर को गिरफतार किया गया है। शामिल थे। आरोपी संदीप, विनूद और चंद्रपकाश को दो दिवस के कड़ी महनत के बाद कुस्मी पिलिस के द्वारा गिरफतार करने में सफलता मिली है। आज इन तीनों आरोपियों को पासको एक टॉबलत कार के अपराद के तहत नाइक रिमांड पर भेजा गया है।